नमस्कार, करंसी मॉर्निंग पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। आज शुक्रवार 11 दिसंबर। कल के सेशन की अगर बात करें तो कल के सेशन में हमने USDINR में फिर से एक रेंज बाउंड ट्रेड होते हुए देखा। मल्टीपल ऑफ टाइम हमने देखा 73.60 के नीचे प्राइसेस जा नहीं पा रहा है, ना ही 74 के ऊपर जा पा रहा है। डिस्पाइट के इंटरनेशनल में डॉलर इंडेक्स कंटिन्यू 91 के नीचे ही ट्रेड कर रहा है, जो कहीं ना कहीं दबाव में आता हुआ दिखाई दे रहा है। यूरो में कल हमने देखा कि डॉलर की गिरावट के चलते एक थोड़ा बहुत सपोर्ट था, साथ में यूएस में जो स्टिमुलस का अभी भी अनसर्टेनिटी बनी हुई है वो भी यूरो को सपोर्ट कर रहा था। बट डोमेस्टिक मार्केट में हमने देखा 89.25 के करीब मार्केट क्लोज होता हुआ दिखाई दिया। वहीं GBP की अगर बात करें तो कल हमने 1% के करीब की बड़ी फॉल आते हुए देखी। ब्रेग्जिट के सेटलमेंट को लेकर कुछ कंसर्न्स बने हुए हैं और डॉलर भी वैसे डाउन है तो थोड़ा बहुत सपोर्ट मिल रहा जरूर है, बट अभी भी पाउंड में एक गिरावट रह सकती है। येन की बात करें तो येन में भी हमने देखा कि डॉलर में थोड़ी बहुत उछाल आया था, बट ओवरऑल दबाव है, बट 70 से 71 के बीच में ही येन ट्रेड करते हुए दिखाई देंगे। आज के ओपनिंग की अगर बात करें तो USDINR 73.85 के करीब ओपन होता हुआ दिखाई दे रहा है। 73.70 के करीब मिले वहां पे हम लेके चलिए, जब तक प्राइस 60 के ऊपर है काउंटर स्ट्रांग रहेगा, जो 73.90 तक का लेवल दिखा देगा। यूरो में भी आज की ओपनिंग पॉजिटिव होगी, जो 89.80 के करीब ओपन होता हुआ दिखाई दे रहा है, बट अपसाइड थोड़ा सा रेस्ट्रिक्ट रहेगा। आज दिन के सेशन में तेजी रहेगी, जो 89.60 से 89.70 तक का लेवल दिखा देगा, बट सस्टेनेबल नहीं रहेगा। पाउंड में तेजी जरूर दिखाई देगी ओपनिंग में, जो 98.40-50 के करीब मिलने पे हम बेच के चलेंगे, जो 98 का लेवल तोड़कर 97.60 तक का भी लेवल दिखा सकता है। वहीं JPY में ओपनिंग 71 के ऊपर होगी, सस्टेनेबिलिटी थोड़ा डाउटफुल है। 71.10 71.15 के करीब जाने पे हम JPY को बेच के चल सकते हैं। डेटा पॉइंट के अंदर हम बात करें तो यूके से काफी इंपॉर्टेंट डेटा लेना है, यूरोप से भी रहना है, यूएस से कोर PPI, PPI और लीडिंग इंडेक्स का डेटा रहना है। साथ में कंज्यूमर सेंटिमेंट, इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेशन का भी डेटा आज रहेगा। चार्टिकली प्राइजेस साइडवे है, 200 डे मूविंग एवरेज का काफी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंट है। अगर हम USDINR spot की बात करें जो 73.60 के करीब है, जब तक 73.80 के ऊपर नहीं निकलता है एक दायरे में ही मार्केट ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। यूरो की अगर बात करें, प्राइजेस इचिमोकू क्लाउड के ऊपर तो निकला है, बट अभी भी चैनल में फंसा हुआ है। अनलेस एंड अनटिल 89.40 के ऊपर होल्ड नहीं करता है प्राइजेस रेंज में रहेंगे। 89.40-45 के ऊपर पॉसिबल है हम 90 तक का लेवल दिखते, बट सस्टेनेबल नहीं दिखाई दे रहा है। अधिक जानकारी के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल में हम आप तक इक्विटी, कमोडिटी, करंसी के अपडेट टाइम टू टाइम लाते रहेंगे। धन्यवाद।